hello friend Aaj ham banaenge चंद्रकला गुजिया। तो देखिए, बनाने के लिए हमने यहाँ पर सबसे पहले लिया है 100 ग्राम नारियल का बुरादा और इसे हम थोड़ी देर रोस्ट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा देर हमें इसे रोस्ट नहीं करना है, बस थोड़ी देर ही करना है ताकि इसमें अच्छी सी खुशबू आ जाए और इसका कच्चापन दूर हो जाए। तो इस तरीके से हम चलाते हुए थोड़ी देर भून लेंगे अपने इस बुरादे को। फ्रेंड, आप इस चंद्रकला की रेसिपी ज़रूर बनाइएगा, बहुत पसंद आएगा। तो देखिए, यहाँ पर हमारा बुरादा भुन चुका है और यहाँ पर लिया हमने मावा। ये घर का बना हुआ मावा है, इसीलिए मैं इसे भून नहीं रही हूँ। अगर आप बाहर का इस्तेमाल करते हैं तो मावे को भी आप दो मिनट भून लें। और यहाँ पर इसमें हमने डाल दिया अपना भुना हुआ बुरादा और डाला हमने इसमें पीसी हुई चीनी और ड्राई फ्रूट। आप अपने हिसाब से जो भी आपको पसंद हो वो आप डाल सकते हैं। मैंने इसमें काजू बादाम के कतरन डाले हैं और इलायची पाउडर। हमारी फिलिंग भी बनकर हो चुकी है रेडी। अब हमने गैस पे रखी कढ़ाई, कढ़ाई में डाल दिया है एक कटोरी चीनी और उसी कटोरी से नाप करके हम डालेंगे एक कटोरी पानी। इससे हम अपनी चाशनी बनाएंगे। जितना चीनी हो उतना ही हम इसमें पानी डालेंगे और इस तरीके से चलाते हुए हम अपनी चाशनी बना लेंगे। जब तक चाशनी बनती है तब तक हम अपना डो रेडी कर लेते हैं। यहाँ पर लिया हमने 500 ग्राम मैदा और उसमें हमने डाला है पचहत्तर एम एल देसी घी। पचहत्तर एम एल यानी कि दो टेबल स्पून हमने इसमें देसी घी डाला और इसे हाथों से मसलते हुए अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमें बिल्कुल लड्डू की तरह बना लेना है। अब नॉर्मल पानी से हम इसका एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। इसमें कोई गर्म पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल पानी से ही हम डो रेडी करेंगे। तो देखिए, यहाँ पर मैदे का डो हमारा रेडी हो चुका है और इधर हमारी चाशनी भी रेडी है। दोनों चीज़ें हमारी रेडी हो चुकी है। चाशनी हमें बहुत ज़्यादा लंबे तार की नहीं चाहिए, हल्की सी चिपचिपी सी चाहिए बस, बहुत ज़्यादा गाढ़ी चाशनी नहीं चाहिए। अब हम गैस को कर देंगे बंद। देखिए, चाशनी बिल्कुल परफेक्ट बन चुकी है। गैस बंद कर देते हैं। चाशनी देखिए हमारी कितनी साफ़ बनी है। अब हम इधर हमारा डो भी रेडी हो चुका है और इसे हम रखते हैं पटरे पर और थोड़ी सा इस तरीके से हम मसल लेते हैं। अब इसमें से एक भाग हम तोड़ेंगे और इस तरीके से गोल करते हुए हम इसे बेलेंगे।
इसे हमें बहुत ज़्यादा मोटा और बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है। मैं अभी आपको कट करके दिखाती हूँ। बेलने के बाद इस तरीके से आप गिलास या कटोरी किसी भी चीज़ से इस तरीके से गोल शेप काट लीजिएगा। आप देख सकते हैं इसी तरीके का हमें चाहिए। और यहाँ पर एक हम रखेंगे और उसके साइडों में लगा देंगे पानी, बीच में डालेंगे अपनी वही फिलिंग और ऊपर से हम दूसरा पार्ट भी लगाकर और इस तरीके से साइडों से चिपका देंगे ताकि ये पूरी तरीके से सील हो जाए, खुले बिल्कुल भी ना। ये देखिए, अब हम इसके ऊपर बनाएंगे अपनी डिज़ाइन। इस तरीके से उंगलियों की मदद से एक के ऊपर एक इस तरीके से हम बनाएंगे। ये देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं ना। बस इस तरीके से हम घुमाते हुए बना लेंगे। ये बस प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, एक दो बनाएंगे अपने आप बन जाएगी। ये देखिए इस तरीके से हम बना लेते हैं। तो देखिए हमारी चंद्रकला बनकर रेडी हो चुकी है। और अगर आपको गुजिया का शेप देना है तो गुजिया के लिए भी आप इस तरीके से बेल लीजिए और बिल्कुल एक लेवल में हो उसके लिए आप कटोरी से कट कर लीजिए। इसके ऊपर भी हम साइडों में लगा लेंगे पानी और इस बीच में डालेंगे अपनी फिलिंग और इस तरीके से एक के ऊपर एक रखते हुए हम चिपका देंगे। ये देखिए, अगर मोल्ड ना हो तो आप इस तरीके से गुजिया बना सकते हैं और अगर मोल्ड हो तो मोल्ड में ही बनाइए। इस तरीके से बेल लीजिए और मोल्ड के ऊपर रखिए, बीच में फिलिंग और सील कर दीजिए। ये देखिए दोनों तरीके से मैंने आपको बता दिया है। यहाँ पर हो चुका है हमारा तेल गरम। इसमें हम डाल देते हैं अपनी चंद्रकला और जो दोनों हमने गुजिया बनाई थी वो भी साथ में हम डाल देंगे। और इसे हमें बिल्कुल लो फ्लेम पे फ्राई करना है। गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है इसमें और हमारी रेडी हो चुकी है चंद्रकला। अब इसे हम निकाल लेते हैं। बिल्कुल इसी तरीके का चाहिए हमें। सारी हम इसमें निकाल लेते हैं और इधर चाशनी रेडी है। अब एक एक करके हम अपनी सारी चंद्रकला को चाशनी के अंदर डाल देंगे। ये देखिए इस तरीके से हम डालेंगे। अब इसके ऊपर हम अपनी चाशनी डाल देंगे। अगर आपको चाशनी वाली पसंद हो तो चाशनी वाली बनाइए, अगर बिना चाशनी का पसंद हो तो बिना चाशनी का आप ऐसे ही खा सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें चीनी तो डाला ही है पिसी हुई, मीठी तो ये है ही। और इसी के साथ हम अपने अपनी दोनों गुजिया भी डाल देते हैं। गुजिया भी अगर आपको सिंपल पसंद है तो सिंपल बना सकते हैं, बस इसी तरीके से बिना चाशनी में डालें, और चाशनी वाली पसंद है तो चाशनी में डाल सकते हैं। दोनों ही चीज़ें बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। मेजरमेंट का आप ध्यान रखिए, बाकी सब चीज़ें आपकी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। अब इसे हम निकाल लेते हैं प्लेट में। तो देखिए यहाँ पर हमने सारी अपनी निकाल ली है प्लेट पे। ऊपर से कर देते हैं थोड़ी सी ड्राई फ्रूट से डेकोरेशन। ये देखिए परफेक्ट रेडी हो चुकी है हमारी चंद्रकला। चंद्रकला गुजिया दोनों ही चीज़ें रेडी हो चुकी हैं। फ्रेंड, आप इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा, आपको बेहद पसंद आएगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। Thank you for watching.